Hello dear friends, welcome to exam Guruji. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है स्टील के ऊपर, all about steel. तो यहाँ पर हम स्टील के बारे में कंप्लीट जो क्वेश्चन बन रहे हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से उन सभी को डिस्कस करने वाले हैं। सो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में लिखिए कि आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी। अगर आप ऐसी ही वीडियो जो है वो चाहते हैं कि हम आप, आपके लिए ऐसी ही वीडियो लेके आए, जैसे कि सीमेंट के ऊपर all about cement, all about bricks या फिर ऑल अबाउट समथिंग एल्स, तो आप कमेंट कर सकते हैं कि सर और वीडियो लेके आइए, ऐसी ही वीडियो जो है वो और लेके आइए। तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए कि आपको ऐसी इस तरह की वीडियो जो अच्छी लगती है। और आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं और वहां पर भी मॉक टेस्ट लगा लगा सकते हैं। हमने वहां पर बहुत से मॉक टेस्ट जो आपके लिए ऐड करके रखे हुए हैं और एक कंप्लीट क्रैश कोर्स जो वो आपके लिए प्रोवाइड कर रहे हैं। वो जब आप हमारी वेबसाइट को ओपन करते हैं तो वहां पर आपको वो क्रैश कोर्स जो वो देखने को मिल जाता है। वहां पर हमने सब्जेक्ट वाइज आपके लिए क्रैश कोर्स जो उनको हम तैयार कर रहे हैं, तो आप जो तैयार हो चुका है उसको आप लगा सकते हैं और अपनी एग्जाम की प्रिपरेशन जो है उनको कंटिन्यू कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो। सो, आज का जो हमारा टॉपिक है मैंने आपको बता दिया कि स्टील के बारे में है। तो स्टील में जितने भी क्वेश्चन बनते हैं वो सारे ही हम आपके आपके लिए यहाँ पर लेके आए हैं। तो ऐसा आपको समझ में नहीं आएगा, मैं स्क्रीन पर कुछ ही पॉइंट जो है विजिबल रखूंगा, आपको कुछ ही पॉइंट दिखाई देंगे, वो मैं आपको समझाऊंगा कि वो क्या है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे alloy of iron and carbon. तो स्टील जो होता है वो एक एलोय होता है, मिश्रण होता है किसका, आयरन एंड कार्बन का। जो स्टील होता है उसमें आयरन भी होता है, इनका लोहा और कार्बन भी होता है। अब कितना परसेंटेज होता है वो आपको मैं नीचे बताऊंगा। तो यहाँ पर देखिए हाई टेंजाइल स्ट्रेंथ, तो जो हमारे पास स्टील होता है उसके पास जो टेंजाइल स्ट्रेंथ होती है वो बहुत ही ज्यादा होती है। तो हमारे पास जो स्टील होता है उसके बाद हाई टेंजाइल स्ट्रेंथ होती है, लेकिन उसके बाद जो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होती है वो कम होती है एज कंपेयर टू कंक्रीट, तो बहुत ही ज़्यादा होती है। तो हमारे पास कहने का मीन्स ये होता है कि जो स्टील होता है वो दोनों ही जोन में स्ट्रॉन्ग होता है, यानी कि टेंजाइल जोन में भी और कंप्रेसिव जोन में भी स्ट्रॉन्ग होता है। टेंजाइल स्ट्रेंथ भी उसमें होती है और कंप्रेसिव स्ट्रेंथ जो है वो दोनों ही स्टील में होती है। नेक्स्ट हम पॉइंट की बात करते हैं तो जो परसेंटेज रहता है कार्बन का स्टील में वो अप टू डेढ़ परसेंट तक आपको कार्बन कंटेंट जो है वो स्टील में देखने को मिलता है। अब अकॉर्डिंग टू हमने स्टील को क्या डिवाइड किया है कि according to carbon content, carbon content के अकॉर्डिंग हमने स्टील को थ्री पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। यहां से थ्री पार्ट में हमने स्टील को डिवाइड किया हुआ है। फ्रेंड्स वीडियो को शेयर कीजिए फटाफट से अपने दोस्तों के साथ, और कंप्लीट ऐसी ही वीडियो के लिए कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए कि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी और ऐसी ही वीडियो आप लेके आइए।
तो मैंने आपको बताया कि स्टील को हमने थ्री पार्ट में डिवाइड किया हुआ है अकॉर्डिंग टू कार्बन कंटेंट। तो थ्री पार्ट जो है वो ही है, जैसे कि माइल्ड स्टील है, इसको हम लो माइल्ड स्टील भी बोल सकते हैं, लो कार्बन स्टील भी हम बोलते हैं, या फिर माइल्ड स्टील भी हम बोल सकते हैं। तो इसमें कार्बन का जो परसेंटेज रहता है वो पॉइंट ट्वेंटी फाइव परसेंट इसमें कार्बन का कंटेंट रहता है। उसके बाद अगर हम बात करें medium carbon steel, medium carbon steel जो होता है उसमें जो कार्बन कंटेंट होता है वो जीरो पॉइंट पच्चीस से लेकर जीरो पॉइंट सेवेंटी परसेंट होता है। अगर हम स्टील में जो कार्बन कंटेंट होता है वैसे ही पॉइजन रेशियो भी होता है। जो पॉइजन रेशियो यानी कि पॉइजन रेशियो को हम म्यू से डिनोट करते हैं, तो पॉइजन रेशियो जो होता है वो जीरो पॉइंट थ्री होता है। जीरो पॉइंट थ्री जो होता है वो पॉइजन रेशियो की वैल्यू होती है। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा पार्ट है high carbon steel. High carbon steel जो होता है वो पॉइंट सत्तर से लेकर डेढ़ परसेंट जो होता है वो कार्बन कंटेंट होता है। उसके बाद बात आती है कि अगर हमारा कार्बन कंटेंट जो है वो स्टील में इंक्रीज हो जाए, कार्बन कंटेंट जो है वो बहुत ही ज़्यादा है, तो हमारी जो एक डक्टिलिटी होती है, डक्टिलिटी जो होती है वो कम हो जाती है, यानी कि डिक्रीज हो जाती है। वो मैंने नीचे पॉइंट लिखा हुआ है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन यहाँ पर आ रहा है कार्बन कंटेंट जो है, जैसे कि यहाँ पर डेढ़ परसेंट है, तो इससे क्या होगा कि हमारी स्ट्रेंथ जो होती है वो बढ़ती है, हार्डनेस जो है वो बढ़ती है। तो ऐसे कुछ पॉइंट्स होते हैं वो इंक्रीज होते हैं, लेकिन एक डक्टिलिटी होती है वो कम होती है, डक्टिलिटी कम होती है कार्बन कंटेंट इंक्रीज होने के साथ साथ। नेक्स्ट हम पॉइंट की बात करते हैं, तो नेक्स्ट जो पॉइंट है density of steel. Density of steel जो होती है वो कितनी होती है? डेंसिटी ऑफ स्टील यानी कि एक क्यूबिक मीटर जो है, वन क्यूबिक मीटर जो है उसमें कितना स्टील लगता है, उसमें जो स्टील होता है वो अठहत्तर पचास केजी होता है। एक क्यूबिक मीटर में अठहत्तर पचास केजी डेंसिटी ऑफ स्टील होती है, लगता है यानी कि। मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी की अगर हम बात करें तो मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी जो होती है वो यहाँ पर जितने भी पॉइंट्स हैं मैं आपके लिए स्टील के ही लेके आया क्योंकि all about steel है। तो मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी जो होती है स्टील की वो दो सौ एक गीगा पास्कल होती है, दो सौ एक गीगा पास्कल होती है मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी की अगर हम बात करें तो। उसके बाद अगर हम थर्मल एक्सपेंशन की बात करें एट 20 डिग्री सेल्सियस पर, थर्मल एक्सपेंशन जो होता है स्टील का 20 डिग्री सेल्सियस पर, एक होता है हमारे पास कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन जो होता है स्टील का, एक वो होता है, एक जो होता है वो होता है thermal expansion at 20 degree Celsius पर, तो वो होता है ये वाला ग्यारह पॉइंट सात into ten raise to power six degree Celsius, यानी कि ग्यारह पॉइंट सात into ten raise to power छः पर डिग्री सेल्सियस। ये जो होता है थर्मल एक्सपेंशन होता है स्टील का। नेक्स्ट हम बात करें इसकी स्पेसिफिक हीट जो होती है उसके बारे में। स्पेसिफिक हीट जो होती है वो चार सौ छियासी जूल पर केजी के होती है। इस पॉइंट को आप याद रखिए, स्पेसिफिक हीट जो होती है वो चार सौ छियासी जूल पर केजी के होती है। इस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट हम बात करें टेंसाइल, ये जो है गेट वालों के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि गेट में ये क्वेश्चन जो है पूछा गया था। टेंसाइल स्ट्रेंथ की अगर हम बात करें तो वो होती है पाँच सौ पैंसठ मेगा पास्कल। टेंसाइल स्ट्रेंथ जो होती है वो स्टील की। यहाँ पर मैंने स्टील के ही पॉइंट क्वेश्चन लिया तो यहाँ पे all about steel ही है। फ्रेंड्स कमेंट कीजिए कि आपको इस तरह की वीडियो हमारी अच्छी लगी और आगे इसी तरह की वीडियो मैं आपके लिए लेके आऊं। पाँच सौ पैंसठ मेगा पास्कल इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है। नीचे माइल्ड स्टील की भी दी हुई है, एच वाई एस टी बार की दी हुई है, तो वहां पर मैंने मेंशन किया होगा कि इसकी ये है माइल्ड स्टील की टेंसाइल स्ट्रेंथ। यहाँ पे सिंपली हमने स्टील के बारे में ही पूछा है तो हम मैंने कुछ भी मेंशन नहीं किया है क्योंकि all about steel के बारे में ही हम पढ़ रहे हैं। वैसे माइल्ड स्टील भी स्टील में ही आता है, लेकिन माइल्ड स्टील जो है डिवाइड होके अलग स्टील बन गया है इस तरह से। नेक्स्ट हम बात करें यहाँ पे यील्ड स्ट्रेंथ की। यील्ड स्ट्रेंथ यानी कि यहाँ पे हॉट रोलर स्टील की। अब यहाँ पे स्टील की होती यील्ड स्ट्रेंथ, तो मैंने यहाँ पे मेंशन नहीं करना था ये हॉट स्टील, यहाँ पे हॉट रोलर स्टील की है यील्ड स्ट्रेंथ, तो यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, तो वो होती है तीन सौ दस मेगा पास्कल। नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करें वो है कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन। पीछे हमने coefficient of thermal expansion at twenty degree Celsius पर डिस्कस किया था। अब यहाँ पे जो कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन होता है वो सिंपली स्टील का पूछा गया है, तो वो होता है बारह into ten raise to power minus six होता है। वहां पर माइनस सिक्स नहीं था, यहाँ पर माइनस सिक्स है, डिग्री सेल्सियस होता है। जैसे कि बारह into ten raise to power minus six पर डिग्री सेल्सियस। तो ये जो होता है कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन होता है स्टील का। अगर हम इसके यूनिट ऑफ मेजरमेंट की बात करें तो इसका यूनिट ऑफ मेजरमेंट जो होता है वो क्विंटल होता है। कई जगह पर आपको केजी भी देखने को मिलता है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू मैं बता रहा हूँ, केजी जो क्विंटल होता है उसका भी अगर हम सब सब डिवीजन करते हैं तो वो केजी में हम कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ग्राम में भी कई जगह देखने को मिलेगा कि इतने ग्राम, ये एग्जाम वाले जो हैं कुछ भी कर सकते हैं आगे पीछे, आपको कंफ्यूज करने के लिए आप कुछ भी यहाँ पर दे देते हैं वो।
तो फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, अपने वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कीजिए वीडियो को, ताकि आपको इसी तरह की वीडियो जो है मिलती रहे। वीडियो काफ़ी लंबी नहीं होगी, छोटी ही होगी। यहाँ पर बहुत से पॉइंट हैं आपको देखने को मिलेंगे। अप्रोक्सीमेट हंड्रेड के आसपास तो पॉइंट आज हम यहाँ पे सीख ही लेंगे all about steel में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी जो होती है, मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी जो होती है वो कितनी होती है? तो वो होती है जीरो पॉइंट चौरासी से लेकर ten raise to power five से लेकर जीरो पॉइंट अठानवे into ten raise to power five newton per M M square होती है इसकी modulus of rigidity. Young modulus की अगर हम बात करें, यहाँ पे यंग होना था, यंग मॉडुलस की अगर हम बात करें तो वो कितना होता है? Two into ten raise to power five newton per M M square. तो ये उसका यंग मॉडुलस होता है। ये पॉइंट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। पॉइंट्स देखिए, मिनिमम इलोंगेशन जो होता है माइल्ड स्टील का वो कितना होता है? मिनिमम इलोंगेशन जो होता है माइल्ड स्टील का वो कितना होता है? मिनिमम इलोंगेशन का मीनिंग ये है कि जो वृद्धि होती है माइल्ड स्टील में, जैसे कि यहाँ पे माइल्ड स्टील है उसमें कितनी वृद्धि होती है, तो वो तेईस परसेंट वृद्धि होती है माइल्ड स्टील में, यानी कि मिनिमम इलोंगेशन जो होता है वो twenty three percent and H Y S T bar जो होता है वो चौदह पॉइंट पाँच की वृद्धि होती है, यानी कि इलोंगेशन होता है इसमें। इलोंगेशन यानी कि इलोंग, थोड़ा सा बढ़ना, वृद्धि होना। नेक्स्ट देखिए, property of steel can be changed by. So property जो होती है स्टील की उसको हम चेंज कर सकते हैं। कैसे? हीट करके। हीट ट्रीटमेंट जो होती है, जैसे कि आप जो आपके पास स्टील है उसको अगर आप आग में डालते हैं, उसके ऊपर हैमर मारेंगे तो उसकी प्रॉपर्टी जो है वो चेंज हो जाती है। तो ये क्वेश्चन जो था property of steel can be altered by, कुछ क्वेश्चन जो इस तरह से पूछा गया तो मैंने चेंज सिंपली यहाँ पे चेंज कर दिया कि उसकी प्रॉपर्टी जो है हम उसको चेंज कर सकते हैं बाय कैसे। अगला पॉइंट देखिए, टेंजाइल स्ट्रेंथ जो होती है माइल्ड स्टील की वो कितनी होती है? टेंजाइल स्ट्रेंथ जो होती है माइल्ड स्टील की वो कितनी होती है? बतालीस सौ से लेकर चौवंजा सौ के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर जो होती है इसकी टेंजाइल स्ट्रेंथ होती है। अगर हम इसकी इंडियन स्टैंडर्ड कोड से बात करें कि वो कौन से IS code से रिलेट करता है, तो वो माइल्ड स्टील जो होता है वो चार सौ बत्तीस उन्नीस सौ छियानवे इस IS code से वो रिलेट करता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें इंडियन यील्ड स्ट्रेंथ जो होती है माइल्ड स्टील प्लेन बार की वो 250 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर होती है। यहाँ पर हमने उसकी माइल्ड स्टील की टेंजाइल स्ट्रेंथ की बात करी और यहाँ पे यील्ड स्ट्रेंथ जो होती है माइल्ड स्टील की, पीछे पीछे हमने टेंजाइल स्ट्रेंथ जो वो स्टील की डिस्कस की थी, यहाँ पे हमने माइल्ड स्टील की डिस्कस की टेंजाइल स्ट्रेंथ। ये कंफ्यूज नहीं होना है, वहाँ पे स्टील की थी, यहाँ पर माइल्ड स्टील की है।
अब हमारे पास इंडियन स्टैंडर्ड का जो कोड होता है जो कि किससे रिलेट करता है, एच वाई एस टी बार से, यानी कि high yield strength deform bar जो होती है उससे ये वाला IS code जो है रिलेट करता है। तो एग्जाम में ये वाला एस एस सी जेई में पूछा गया था माइल्ड स्टील के ऊपर, हो सकता है यील्ड स्ट्रेंथ के ऊपर भी पूछा जाए कि कौन से एच वाई एस टी बार जो होती है वो कौन से IS code से रिलेट करता है। सो all about steel के बारे में यहाँ पर देखिए हमने एच वाई एस टी बार का एक डायग्राम लिया है। यहाँ से मैं आपको समझाता हूँ कि क्या-क्या पॉइंट्स कौन से होते हैं, कौन से पॉइंट क्या होते हैं, पूरी जानकारी आपको मिलेगी इसी वीडियो में। सो, यहाँ पर देखिए ये जो है, ये जितने भी हैं इनको हम क्या बोलते हैं, लग्स बोलते हैं या फिर डिफॉर्मेशन बोलते हैं हम। ये पॉइंट्स आपको पता होने चाहिए कि इसको लग्स हम बोलते हैं, एल यू जी एस, या फिर डिफॉर्मेशन हम इसको बोलते हैं। एंड ये जो सेंटर में होता है इसको हम एक्सिस ऑफ बार बोलते हैं, ये एक्सिस होता है। तो एक्सिस और लग्स के बीच में एक एंगल बनता है, जैसे कि ये वाला एंगल, एंगल यहाँ पे बताया गया है। ये जितने भी एंगल बन रहे हैं इन एक्सिस और लग्स के बीच में, ये एंगल जो होता है ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होता है, इसको हम एंगल बोलते हैं। एंड यहाँ पर जो कोई स्पेसिंग भी दी गई है, लग्स के बीच में स्पेसिंग भी होती है। एंड लग्स की हाइट जो होती है ये भी आपको पता होनी चाहिए कि लग्स की जो हाइट होती है वो कितनी होती है। एंगल जो बनता है वो should not be less than, यानी कि जो एंगल बन रहा है वो 40 डिग्री से कम नहीं होना चाहिए, 40 डिग्री से कम नहीं होना चाहिए एंगल। एंड अगर हम इसकी हाइट की बात करें, जो हाइट जैसे कि आपको पता ही है कि थोड़ा सा देखिए ये, ये है और ये है, यहाँ इनके बीच में हाइट जो है ये कितनी होनी चाहिए। आपने देखा होगा स्टील जो देखा होगा तो थोड़ी सी हाइट जो है वो ऊपर के लिए होता है, ये लग्स जो होते हैं ऊपर के लिए होते हैं, तो उसकी जो हाइट होती है वो ग्रेटर देन होनी चाहिए। ग्रेटर देन यानी कि 0.04 से लेकर 0.05 इंटू डायमीटर ऑफ बार, यानी कि मान के चलो कि आपके डायमीटर जो बार है वो 12 एम एम की है, तो हम 12 एम एम से उसको मल्टीप्लाई करेंगे इन दोनों वैल्यू से, तो ग्रेटर देन ही वैल्यू आती है। तो इतनी हाइट जो है वो लग्स की हाइट होनी चाहिए। अगर हम स्पेसिंग की बात करें, जो स्पेसिंग होती है तो वो स्पेसिंग जो होती है वो शुड नॉट एक्सीड, यानी कि इस वैल्यू से एक्सीड नहीं होनी चाहिए। तो कौन सी वैल्यू से एक्सीड नहीं होनी चाहिए, तो वो 0.7 इंटू डायमीटर ऑफ बार, यानी कि बारह, जीरो पॉइंट ट्वेल्व इंटू अगर टेन एम एम की बार है तो इस, इस इतनी एक्सीड नहीं होनी चाहिए, यानी कि सात एम एम आएगा। सात एम एम की स्पेसिंग जो है वो होती है पिच, यानी कि इसको हम पिच भी बोल सकते हैं। टू लेग्स के बीच में जो स्पेसिंग होती है वो सात एम एम से कम नहीं होनी चाहिए, यानी कि पॉइंट सेवन।
तो ये स्पेसिंग थी, हाइट ऑफ लग्स थी और उसका जो एंगल बनता है वो था। तो यहाँ पे कंप्लीट जानकारी दी गई है। मैंने ये क्वेश्चन जो है अपनी वीडियो में कई बार आपको समझाया है, लेकिन वहाँ पर मैं एग्जाम आपके लिए इमेजेस नहीं लेके आया था। तो यहाँ पर मैं आपको इमेजेस भी लेके आया हूँ कि कौन सा एंगल क्या है, कौन सी हाइट बन रही है, कौन सी स्पेसिंग बन रही है, तो पूरी ही जानकारी आप वीडियो को पॉज करके भी समझ सकते हैं अगर समझ में नहीं आया। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर जो, जो हम टेस्ट यूज करते हैं क्या डिटरमाइन करने के लिए, बेंडिंग स्ट्रेस जो होता है स्टील का, स्टील की बात हो रही है तो बेंडिंग स्ट्रेस जो होता है उसका भी हमें पता लगाना होता है। तो उसको डिटरमाइन करने के लिए जो हम टेस्ट यूज करते हैं वो होता है flexural strength test. Flexural strength test जो होता है वो हम यूज करते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जो परसेंटेज इंक्रीज होता है कार्बन का, अगर कार्बन जो है वो स्टील में क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है उसका परसेंटेज, तो डक्टिलिटी जो होती है वो कम हो जाती है। मैंने आपको पीछे भी क्वेश्चन में बताया था। उसके बाद अगर हम बात करें weight of steel bar per metre length के लिए, तो जो वेट होता है स्टील बार का वो हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, डी का स्क्वायर ओवर 162.2। तो ये जो आता है वो पर मीटर के हिसाब से आता है। जैसे कि अगर आप आ, कोई हमारे पास स्टील है, उसका डायमीटर जो है 12 है, उसका स्क्वायर करके 162.2 जब आप कैलकुलेट करते हैं तो वो एक मीटर के लिए आएगा। तो एक मीटर के बाद अगर आप चाहते हैं कि आप 10 मीटर के लिए निकालें तो जितना आएगा उतने में से आपको 10 मीटर जो है उसको मल्टीप्लाई कर देना है, तो आपकी वैल्यू जो है वो आ जाएगी, इतना वेट होगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि जो रेनफोर्सिंग स्टील बार होती है उसका एक और नाम है, वो है रीबार। रेनफोर्सिंग स्टील बार जो है उसका एक और नाम है, वो है रीबार। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, एज पर हमारे इंडियन स्टैंडर्ड ये वाला IS code जो है फोर्थ रिवीजन के अकॉर्डिंग हो रहा है। तो ये जो IS code है वो कौन से स्टील से रिलेट करता है, तो वो है HYSD बार से, इस स्टील से ये रिलेट करता है यह वाला IS code जो है। तो यहाँ पे बोला है कि डिफरेंट स्ट्रेंथ ग्रेड है, यानी कि HYSD बार को हम स्ट्रेंथ ग्रेड के नाम से भी जान सकते हैं। ये पॉइंट्स आपको पता होना चाहिए। तो इसमें जो ग्रेड आते हैं वो चार तरह के ग्रेड आते हैं। एक Fe 415 जिसको हम Fe 415D भी बोल सकते हैं, Fe 500, Fe 550 और Fe 600, हम ये चार स्ट्रेंथ ग्रेड होते हैं जो कि कौन सी कैटेगरी में आते हैं, HYSD की कैटेगरी में। एंड कौन से IS code से रिलेट करते हैं, इस IS code से वो रिलेट करते हैं। फ्रेंड्स वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ फटाफट से, और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए कि आपको इस तरह की वीडियो चाहिए और वीडियो हमारी कैसी लगी। प्लीज़ कमेंट कीजिए कि आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, नेक्स्ट पॉइंट भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है।
यहाँ पे फॉर्म ऑफ स्टील रेनफोर्समेंट दिया गया, यानी कि जो रेनफोर्समेंट हम स्टील कंक्रीट में प्रोवाइड करते हैं वहाँ पे उनके डिफरेंट डिफरेंट टाइप दिए गए हैं और कौन से IS code से रिलेट करते हैं वो दिया गया है। जैसे माइल्ड स्टील और मीडियम टेंजाइल स्टील मैंने आपको बता दिया, वो इंडियन स्टैंडर्ड इस IS code में आते हैं। एच वाई एस टी बार के बारे में भी बता दिया कि वो इस IS code में रिलेट करते हैं, लेकिन इन दोनों के बारे में नहीं बताया था। तो hard drawn steel wire fabric जो होता है वो 1566 IS code में आता है। उस पर स्ट्रक्चरल स्टील जो होता है जो कि ग्रेड ए का होता है वो 2062 IS code में आता है। सो फ्रेंड्स, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए कि आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको इसी तरह की लेटेस्ट वीडियो जो वो मिलती रहे। और कमेंट बॉक्स में लिखिए कि आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी। और अगर आप और मॉक टेस्ट लगाना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं और वहाँ पर बहुत सारे मॉक टेस्ट हैं उनको लगा सकते हैं free of cost. So thank you friend. और अगर आपको ऐसी ही वीडियो चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए कि सिर्फ टॉपिक का नाम ही लिखना आपको, जैसे कि ब्रिक्स है, सीमेंट है, ऐसे ही कोई और चैप्टर जैसे कि टिम्बर है, पेंट है, और कोई स्टील का चैप्टर भी आप लिख सकते हैं, या फिर आप स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल का चैप्टर भी लिख सकते हैं। इस तरह से कोई भी चैप्टर का नाम आप लिख लीजिए, मैं ऑल अबाउट उसके बारे में वीडियो जो वो बना दूंगा। So thank you friend video देखने के लिए।